Hello guys, welcome back to my YouTube channel Mission Engineering and Technology. मैं vikram आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। सो गाइस, मेरा ये वीडियो बनाने का मेन मोटिव है कि मैं mechanical कंसेप्ट को आपके अंडरस्टैंडिंग वे में समझा सकूं, जो आपकी जो आप आसानी से समझ सको, ठीक है। क्योंकि नाउ डेज आपके अगल बगल में बहुत सारे ऐसे ऑपरेशंस होते हैं, ऐसे आपके मतलब मशीन्स होते हैं ना कि जो कि mechanical कंसेप्ट पे काम करता है, तो उसकी basic जानकारी आपको होनी बहुत ज़रूरी है ताकि आप उसको सही से मेंटेनेंस कर सको उसका, ठीक है। सो, आज का अपना टॉपिक है क्लच। तो आज हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, क्लच। क्लच जो कि सबको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आजकल बाइक कार मोस्टली लोग यूज़ करते हैं ना, क्योंकि सबके घर में तो होता ही है, चलो कार भले ही सबके घर में ना हो बट मोस्टली सब लोग बाइक यूज़ करते हैं। तो आप कैसे क्लच यूज करोगे, कैसे क्या करोगे, ये सारा कुछ तो जानकारी होनी चाहिए ना। आप कैसे हो सकता है आप गलत यूज कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि जो भी नॉलेज होती है कभी इनफ नहीं होती है। ऐसा नहीं होता है जो नॉलेज आपको पता है बस वही काफ़ी है, उसे भी ज़्यादा हो, हो सकता है, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग डिस्कस करते हैं इसी टॉपिक पे। तो क्या-क्या देखेंगे एक्चुअली, हम क्या-क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, हम लोग क्या-क्या सीखेंगे आज इस वीडियो में, ठीक है। तो गाइज ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, अगर ज़्यादा लंबा ये वीडियो जाएगा तो मैं इसे दो पार्ट्स में बना दूंगा मैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला जो हम यहाँ पे देखेंगे what is clutch, clutch क्या होता है। जैसे मोस्टली लोगों को आप पता है ना कि क्लच जैसे ये होता है ना कि इस इसे आप प्रेस करते हो लीवर को, ठीक है, तो यही क्लच है। एक्चुअली क्या ये क्लच है? नहीं, ये क्लच नहीं है आपका, ठीक है। यहाँ से आप कंट्रोल करते हो, ठीक है, बट क्लच जो है ना ये नीचे होता है, इंजन के पास होता है, इंजन होता है उस असेंबली में होता है। तो आपको ये नहीं पता है तो इसके बारे में हम लोग देखेंगे what is the purpose of clutch, clutch का मेन पर्पस क्या होता है, क्यों हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। How it works, ये काम कैसे करता है, क्या वर्किंग प्रिंसिपल्स हैं इसके, ये सारा कुछ देखेंगे हम लोग। What happens when you press the clutch, क्या होता है जब आप क्लच प्रेस, प्रेस करते हो यहाँ पे, तो कौन से ऑपरेशंस यहाँ पे होते हैं, ठीक है, ये सारा कुछ देखेंगे हम। What are the four types of clutches, ठीक है, हम लोग मोस्टली यहाँ पे फोर types of clutch के बारे में बात करेंगे, बट कितने टाइप्स के क्लच होते हैं ना, ठीक है, जैसे बाइक में कौन से क्लच यूज होते हैं, कार में कौन से क्लच यूज होते हैं, ये सारा कुछ हम लोग देखेंगे। और ये सब तो हम देखेंगे, ये सब तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा टेक्निकल चला जाएगा, जो कि आईटीआई, डिप्लोमा, ये सारे बंदों के लिए, engineering वाले बंदों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये सब देखना, ये सब जानना। बट जो नॉन टेक्निकल वाले हैं उनको ज़्यादा समझ में नहीं आएगा, ठीक है, तो उनके लिए क्या है, उनको क्या-क्या समझना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, basic कंसेप्ट। तो उनके लिए खासकर ये Before riding your bike must you should know about this concept. ये कंसेप्ट के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। कौन सी कंसेप्ट? तो फुल क्लच। ये फुल क्लच क्या होता है, हाफ क्लच, जब आप हाफ क्लच लेते हो तो क्या होता है और कब लेना चाहिए। फुल क्लच का मतलब क्या होता है, ठीक है, कब लेना चाहिए आपको, ठीक है। Why engine get vibrate while shifting gear, जब आप गियर चेंज करते हो विदाउट प्रेसिंग क्लच तो होता है ना vibrate करने लगता है, ठीक है, तो क्या रीजन है ऐसा, ठीक है। क्लच प्लेट बर्न होता है कि आपकी क्लच जो होती है ना डैमेज हो चुकी है अगर, ठीक है, तो मैकेनिक्स आपको क्या बोलता है ना कि आपको क्लच चेंज करने होंगे, क्लच प्लेट चेंज करने होंगे, क्यों चेंज करने होंगे, उसमें क्या प्रॉब्लम होती है एक्चुअली, तो ये सारा कुछ हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग अपने टॉपिक पे चलते हैं, जो कि पहला टॉपिक अपना है क्या, what is clutch, ठीक है। सिंपल देखते हैं, हमने एक टेक्निकल डेफिनेशन से यहाँ पे हमने दे रखा है, आप इसे देख सकते हो, ठीक है। क्लच तो सिंपल एक बहुत बहुत इजी वे में समझो आप, क्लच का मतलब क्या होता है ना, engage and disengage, mean connect and disconnect, किसी चीज से जोड़ना और किसी चीज से मतलब उसे डिस्कनेक्ट अलग कर देना, ठीक है। जैसे आप फोन पे बात करते हो तो किसी से कनेक्टेड होते हो तो बात होती रहती है ना, दोनों तरफ से कन्वर्सेशन होती है, ठीक है। और जैसे ही फोन डिस्कनेक्ट होती है तो क्या होता है, कन्वर्सेशन रुक जाती है आपकी। फिर कन्वर्सेशन करने के लिए क्या करनी पड़ती है आपको, फिर से फोन लगाना पड़ता है, फिर से कनेक्ट करते हो, फिर कन्वर्सेशन। सेम वही कंसेप्ट यहाँ पे क्या है कि क्या है ना, a clutch is a mechanical device which engage and disengage power transmission specially from driving shaft to driven shaft, ठीक है। दो तरह के शाफ्ट होते हैं, मैंने क्या फोन का एग्जांपल दिया कि एक साइड आप हो, अनदर साइड कोई और हो, कैसे आप बात करते हो, डिस्कनेक्ट होता है, कनेक्ट होता है, ठीक है। सेम उसी तरह इस साइड देख सकते हो, एक शाफ्ट यहाँ पे है, एक शाफ्ट यहाँ पे है, ठीक है। अब ये दोनों क्या है, जब आपस में जुड़े हुए हैं तो जब ये रोटेट होता है ना ये, तो ये क्रैंकशाफ्ट, तो ये भी रोटेट होगा, ठीक है। अगर ये रोटेट हो रहा है और ये रोटेट नहीं होता, ये कब, ये कब रोटेट नहीं होगा, तो जब आप क्लच यूज नहीं कर रहे होंगे ना तब ये रोटेट नहीं होगा, ठीक है। तो एक्चुअली ये क्या है, फ्लाई व्हील है, जो इन, जो इंजन है ना, इंजन से जो आपको जो मोशन मिलती है आपको, ठीक है, तो उस मोशन को आपको व्हील तक पहुँचने से पहले आपको क्या होता है ना, फ्लाई सॉरी क्लच तक जाना पड़ता है। क्लच है उसके बाद आपका ये पार्ट्स आता है, ठीक है। तो बीच में क्लच होता है, वही इंगेज और डिसएंगेज। तो हम लोग इन डेप्थ देखेंगे, बट सिंपल यहाँ पे समझो क्लच क्या है, कनेक्ट एंड डिस्कनेक्ट करने का। आप फोन का एग्जांपल ले सकते हो, एक दूसरे से फोन पे कनेक्टेड रहते हो तो बात होती है, नहीं तो बात नहीं होती है, दैट्स ऑल, ठीक है। चलिए अगला टॉपिक हम डिस्कस करते हैं, क्या है, engine clutch and gear box in a vehicle. अभी कुछ देर पहले हमने क्या बोला, अभी हमने बोला ना कि क्या इसके प्रोसेस है, क्या बीच में ये होता है। चलो यहाँ पे हम लोग इजी एक डायग्राम से समझते हैं, ठीक है, कि इंजन कहाँ होता है, क्लच कहाँ होता है, gearbox कहाँ होता है, तीनों के बीच में रिलेशन क्या होता है, ठीक है। अब क्या है ना कि ये आपका यहाँ पे देख सकते हो, ये क्या है, इंजन है, ठीक है। यहाँ पे टू डी इमेज में दिखाया गया है और ये आपका थ्री डी एनिमेशन इमेज में दिखाया गया है एक्चुअली। तो यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले क्या इंजन है आपका, ठीक है, ये इंजन है, ये पार्ट्स यहाँ पे देख सकते हो, ये क्या है, बीच का एरिया ने क्या मेंशन किया हुआ है, क्लच। ये क्या है, क्लच, जो कि ये एरिया है, ये देख रहे हो, ये एरिया क्लच है। नेक्स्ट ये क्या फ्लाईव्हील है, ये फ्लाईव्हील है, यहाँ पे देख सकते हो ये फ्लाईव्हील है आपका। उसके बाद ये क्या है, gearbox है। तो ये एरिया यहाँ पे गियर है ना, ये gearbox है, जहाँ पे गियर आप शिफ्ट करते हो, चेंज करते हो, यहाँ चेंज करते हो ना गियर आप। उसके बाद क्या है ना, ये ड्राइविंग, ड्रिवन शाफ्ट है, इसके थ्रू आपका क्या होता है ना कि डिफरेंशियल के थ्रू आपको दोनों व्हील में जो है ना, या जितने भी व्हील्स है आप उस पर मोशन ट्रांसमिट होते हैं, जो कि ये व्हील है आपका, ठीक है। अब कंसेप्ट क्या है, इसका जो अरेंजमेंट है ना वो क्या है ना, पहले इंजन है, फिर आपका यहाँ पे फ्लाई व्हील है, ठीक है, तो अब उसके बाद क्लच है, फिर gearbox है, फिर आपका व्हील है। तो इंजन जो आपका पिस्टन रन होता है, आपका जो मोशन वो आपको देता है, जो आरपीएम देता है, स्पीड से शाफ्ट जो रोटेट हो रहा है, तो इंजन का जो है ना ये क्रैंक शाफ्ट जो है ये किसको देता है, ये फ्लाई व्हील को देता है। यहाँ फ्लाई व्हील लगा हुआ है, ठीक है। तो ये मोशन जो ट्रांसमिट होता है ये फ्लाई व्हील को होता है, ठीक है। अब फ्लाई व्हील बहुत तेजी तेजी से रोटेट हो रहा है, हाँ। और फ्लाई व्हील क्या करता है, ठीक है, और फ्लाई व्हील एक्चुअल में देता है gearbox को। इसके थ्रू जो है ना, फ्लाई व्हील के थ्रू देख रहे हो यहाँ ब्लैक कलर का यहाँ पे देख सकते हो कि ये क्या शाफ्ट है ये, ठीक है। तो ये फ्लाई व्हील जब रोटेट होगा ना तो इसके थ्रू gearbox, इसमें बहुत सारे गियर्स होते हैं ना, वो गियर रोटेट होता है, ठीक है। तो इस बीच में क्या यूज किया जाता है, यहाँ पे क्लच यूज किया जाता है। यहाँ पे देख सकते हो बीच में आपका क्लच है, हाँ। तो ये क्या करता है ना कि मान के चलो आप गियर आपको मतलब चेंज करना है, तो अगर आप फोर्थ गियर पे हो, ऑटोमेटिक फोर्थ गियर मतलब फिफ्थ गियर मतलब बहुत ज़्यादा स्पीड पे हो, ठीक है, उसी स्पीड में अगर सडनली आपको क्या करना है ना कि बाइक को मतलब बाइक का गियर चेंज करना है, तो उतने स्पीड में एकाएक स्लो करोगे, कम करोगे गियर, तो क्या होता है ना कि आपकी इंजन आवाज़ करने लगती है, उसमें कुछ प्रॉब्लम हो सकती है ना, ठीक है। तो उससे बचने के लिए क्या हम लोग क्लच यहाँ पे यूज करते हैं, ठीक है। क्लच क्या करता है, डिसएंगेज, ये शाफ्ट को छोड़ देता है, इसको प्रेस कर दे, इधर हटा देगा साइड में, फिर सिर्फ फ्लाईव्हील रोटेट होते रहेगा, क्योंकि शाफ्ट ही रोटेट नहीं हो रहा तो गियर कहाँ से रोटेट होगा। तो फिर से जैसे क्लच छोड़ते हो ये इधर आ जाता है, फिर ये रोटेट होता है। चलो हम ये लोग आगे क्लियरली ये देखेंगे, बट यहाँ पे आप सिंपल इतना समझो ये क्या है आपका इंजन, ठीक है, उसके बाद क्लच होता है, फिर gearbox होता है, ठीक है। चलिए हम लोग चलते हैं अगले स्लाइड पे, ठीक है। So what is the purpose of clutch, simple concept हमने यहाँ पे मेंशन भी करा है, आप देख सकते हो, इंगेज और डिसएंगेज, कनेक्ट एंड डिसकनेक्ट, इसका मेन कंसेप्ट होता है अपना, ठीक है। हम लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। अब देखते हैं हाउ इट वर्क्स, ये काम कैसे करता है एक्चुअली, ठीक है, ये काम कैसे करता है ये जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए ये देखने के लिए काम कैसे करता है, हमने कुछ यहाँ पे कुछ हमने मेंशन कर रखा है पॉइंट्स, आप देख सकते हो एक्चुअली, ठीक है।
तो यहाँ पे मेन कंसेप्ट किस चीज़ का है ना, ये जो दिख रहे हो यहाँ पे, यहाँ पे ये है ना, ये क्या है, लीवर है आपका, ठीक है, ये आपका लीवर है, यहाँ से यूज करते हो, ये वायर के थ्रू यहाँ से आप ऑपरेट करते हो इसे। उसके बाद क्या करते हो ना, स्प्रिंग्स, ठीक है, यहाँ पे spring एक मेन कंसेप्ट है। इसके अंदर जो होता है ना, असेंबली के अंदर एक spring लगा हुआ होता है जो कि कंप्रेस होता है, उसको प्रेस पुल करते हो, ठीक है, उसके बाद जाकर के वो कनेक्ट डिस्कनेक्ट करता है, ठीक है। तो इसे हम एक वीडियो के थ्रू देखते हैं, ठीक है, इजीली अच्छी तरह से आपको समझ में आएगी आपको, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो पे देखते हैं, ठीक है। तो हमने एक वीडियो यहाँ पे रखा हुआ। अब क्या है ना कि यहाँ पे एनिमेशन में देख सकते हो हमने प्ले किया, ये क्या है, क्लच ले रहे हो, ठीक है। अब जैसे ही क्लच लेते हो, ठीक है, लीवर जो है ना जैसे ही प्रेस कर दिए, क्या है आपका लीवर, ठीक है। तो ये क्या है आपका लीवर है आपका, हाँ।
As the clutch lever is pulled or released, a cable or hydraulic system rotates an actuator arm as shown in the animation.
अब उसको जैसे ही प्रेस करते हो आप तो क्या होता है ना कि यहाँ पे एक्चुएटर आर्म लगा हुआ है आपका, हाँ। तो ये क्या होता है ना कि हल्का सा रोटेट होता है। उसके बाद क्या होता है, ये प्रेस पुल होता है आपका, रड जो है ना, ठीक है, प्रेस पुल होता है।
This arm presses against the push rod towards the clutch.
तो अब क्या होता है, सिंपल कंसेप्ट जो है सो यहीं पे कंसेप्ट है इसका, यहाँ पे देख सकते हो आप, ठीक है, प्रेस पुल करता है।
This rod goes through a duct inside the input shaft and pushes the pressure plate, releasing the pressure on the clutch pack.
हम्म, इसका असेंबली में बताऊंगा अभी आगे, ठीक है। ये क्या होता है ना कि फ्लाईव्हील जो होता है अपना, जो इंजन से कनेक्टेड होता है फ्लाईव्हील, हाँ, तो वो क्या करता है ना कि फ्लाईव्हील जो रोटेट होता है, फ्लाईव्हील सिंपल एक छोटा सा कंसेप्ट समझ लो, फ्लाईव्हील जो रोटेट होते रहता है आपको जितने आरपीएम पे इंजन उसको, मतलब जितना आरपीएम उसको रोटेशन दे रहा है उसके साथ वो क्या होता है ना, वो रोटेट होते रहता है।
When the clutch lever is released, the springs again apply pressure to the clutch pack, as shown in the animation.
तो उसके साथ क्या होता है ना कि इसकी एक प्लेट होती है, फ्रिक्शन प्लेट होती है क्लच की, क्लच की फ्रिक्शन प्लेट होती है जो उसके साथ टच होता है और उसी की स्पीड से ये भी रोटेट होता है। फिर जा करके क्या करता है ना, क्लच जो है ना वो gearbox को वो ट्रांसमिट करता है वो, ठीक है। अब क्या है ना कि जैसे ही देखो अभी बाहर की तरफ जाता है, जैसे ही बाहर की तरफ गया, जैसे आपने वहां प्रेस किया और ये क्या बाहर की तरफ जाएगा spring, हाँ। अब बाहर की तरफ जाने का मतलब क्या है कि यहाँ पे डिस्कनेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो डिस्कनेक्ट जैसे ही होगा, ठीक है, मतलब वो जो फ्रिक्शन जो था, प्लेट जो था आपका, और वो क्या है कि फ्लाईव्हील के साथ अटैच था, वो डिस्कनेक्ट जैसे ही होगा, फिर एनर्जी जो भी आपको इंजन दे रहा है ना, जितने भी आरपीएम, वो एनर्जी अब ट्रांसमिट नहीं हो रहा आपको gearbox को, ठीक है। अब गियर शिफ्ट करना है, चेंज करना आराम से कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर बिना क्लच लिए गियर चेंज करोगे फिर vibrate करेगी, क्योंकि सडनली आप मान के चलो ना किसी स्पीड से आप दौड़ रहे हो, सडनली क्या स्पीड चेंज कर सकते हो? नहीं, धीरे धीरे कम करोगे ना, सेम वही कंसेप्ट है, ठीक है। तो आपको शायद ये समझ में आ गया होगा, देख सकते हो यहाँ पे हम लोग इन डेप्थ देखते हैं अब क्या इसके बारे में, इसका एक्सप्लोडेड व्यू वगैरह सब कुछ देखते हैं। तो आपको पता चल गया होगा ये काम कैसे करता है एक्चुअली। जैसे पुल्ली प्रेस करते हो, ठीक है, यहाँ प्रेस करने का, लीवर प्रेस करने के बाद क्या होता है ना कि वो आपको वो जो प्लेट जो होता है ना, फ्रिक्शन प्लेट, वो डिस्कनेक्ट और कनेक्ट होता है किसके साथ, फ्लाईव्हील के साथ। दैट्स ऑल, दैट्स ऑल, यही एक कंसेप्ट है आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं हम। यहाँ पे थोड़ा सा देख ले, all parts of clutch and its exploded view, ठीक है। इसमें कितने पार्ट्स होते हैं, कौन के पार्ट्स के ने-, नेमिंग क्या होते हैं, ये आपका एक्चुअल क्या है, ये एक्चुअल रियल टाइम का एक इमेज है, ये बाइक का, बाइक के इंजन, ये क्लच है एक्चुअली, क्लच पार्ट्स है, ठीक है, इसका इमेज है। हाँ, और इसमें कितने पार्ट्स हैं, ये क्लच में कितने पार्ट्स होते हैं, ये सारे यहाँ पे एक्सप्लोडेड व्यू करके मैंने दिखला दिया है, ठीक है। क्लच सेल, ठीक है, इसको बास्केट बोलते हैं या हाउसिंग बोलो, ये क्लच हब है, ठीक है, बहुत सारे पार्ट्स हैं ऐसे। ये spring है, यहाँ पे देख सकते हो, spring कॉलर या शीट बोलो इसको, यहाँ पे है, ठीक है। आउटर डिस्क, यही एक ये डिस्क है एक्चुअली, आपको देख रहे हो। और ये जो है यहाँ पे, अ, कहाँ गया आपका प्रेशर जो आप डालते हो ना, इसी पे डालते हो, यही आगे पीछे होता है, यहाँ पे देख सकते हो, ये प्रेशर प्लेट है आपका, ठीक है। ये एक्सप्लोडेड व्यू है ये, हम्म, किसका, इस क्लच का एक्सप्लोडेड व्यू है, ठीक है। चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। तो नेक्स्ट जो मुझे देखना है, हम लोग जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो टाइप्स ऑफ क्लचेज, कितने टाइप्स होते हैं, ठीक है। तो ये टाइप्स ऑफ क्लचेज देखने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, क्योंकि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है तो इससे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ें ना वो देख लेता हूँ। उसके बाद ये जो भी, अ, आईटीआई, डिप्लोमा, engineering वो ब-, वो बंदे हैं उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट मोस्टली नॉर्मल पीपल्स के लिए जो इंपॉर्टेंट है सबसे पहले हम उस चीज़ को क्लियर कर लेते हैं। तो हमने स्टार्टिंग में बोला था आपको कि ये जो है ना, ये जाना बहुत ज़रूरी है, क्या full clutch, half clutch, why engine get vibrate while shifting gear, clutch plate burn, ये जानना ज़रूरी है। तो हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, इसके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। अब चलिए हम बात कर, सबसे पहले हम बात करते हैं फुल क्लच की। फुल क्लच होता क्या है, ठीक है, क्या है फुल क्लच? सिंपल कंसेप्ट है। आप क्लच लेते हो ना तो आपने जरूर गेस किया होगा, आपने देखा होगा कि कभी-कभी आप पूरा क्लच दबा देते हो, कभी-कभी आधा दबाते हो, कभी-कभी धीरे-धीरे जैसे छोड़ते हो लेते हो, ठीक है। तो आप समझ सकते हो वहां से हाफ क्लच और फुल क्लच क्या होता है। तो हम फुल क्लच की अगर बात करें तो कहाँ पे हम लोग यूज करते हैं और कहाँ यूज करना चाहिए। मोस्टली हम जब भी, अ, बाइक स्टार्ट करते हो आप, ठीक है, जब बाइक स्टार्ट करते हो तो उस समय क्या होता है ना, आप पूरा क्लच आपको लेना पड़ता है, फुल क्लच लेते हो आप। फुल क्लच क्यों लेते हो आप? क्योंकि आपने जब इंजन जैसे ही सेल्फ लिया या किक मारा आप, तो क्या होता है आपका इंजन जो होता है ना वो स्टार्ट होता है। तो जैसे ही इंजन आपको रोटेट होना स्टार्ट हुआ, आपका उसका शाफ्ट फ्लाईव्हील रोटेट हुआ, ठीक है। तो जितना स्पीड से आपका इंजन रोटेट हो रहा है, क्या डायरेक्ट वो स्पीड अपने व्हील को, ठीक है, आपका जो व्हील है, जो चक्का है, उसे उतना स्पीड दे सकते हो क्या तुरंत? तुरंत वो स्पीड उसी स्पीड से अगर रोटेट उसे करोगे तो क्या होता है, बाइक क्या सही चलेगी नहीं। क्या होता है, कभी कभी आपने देखा होगा जब बाइक कोई लर्न करता है, जो स्टार्टिंग में जो ड्राइविंग सीखता है, वो क्या करता है ना कि क्लच नहीं लेता है, एक किक मार देता है या सेल्फ लेता है, तो बाइक जंप करता है, आगे भागता है। आगे क्यों भागता है एकाएक? जैसे ब्रेक वो छोड़ता है, बाइक आगे भागता है, क्योंकि जो एनर्जी जो ट्रांसमिट कर रही है ना, एनर्जी जो इंजन ट्रांसमिट कर रही है, जो भी रोटेशन है, डायरेक्ट आप क्या करते हो ना कि gearbox को दे दे रहे हो, और gearbox क्या कर ले रहा है, उस इंजन, उस एनर्जी को क्या करता है, डायरेक्ट व्हील तक पहुंचाता है और चक्का भागता है आपका, फिर बाइक आपका जंप करता है। तो वहां पे क्या होता है, आपको वहां पे क्या यूज करना, full clutch यूज करना है। Full clutch का मतलब क्या है कि उसको दबाए रखना है, उसको इन, इंजन आपने स्टार्ट कर दिया, वो रोटेट हो रहा है अपने स्पीड से, जब तक क्लच को दबाए हुए हो मतलब वो डिसएंगेज हो चुका है, डिसकनेक्टेड हो चुका है, वो gearbox तक कोई मोशन नहीं पहुंच रहा है, ठीक है, वो gearbox, ठीक है, और क्या है आपका, इसके बीच में, इंजन के बीच का रिलेशन है, रिलेशन को कनेक्ट और डिसकनेक्ट कर रहा है आपका। तो जब तक उसको दबाए हुए हो full clutch को, थोड़ा सा भी आपका मोशन जो है ना, क्योंकि फ्रिक्शन प्लेट जो है ना वो फ्लाई व्हील से टच ही नहीं कर रहा है वो, ठीक है, उसके साथ फ्रिक्शन नहीं हो रहा है तो वो रोटेट होगा ही नहीं, ठीक है। फिर आप स्टार्ट करते हो तब क्या करते हो, धीरे धीरे क्लच छोड़ते हो ना, धीरे धीरे क्लच जब छोड़ते हो फिर क्या होता है, फिर जाके कनेक्शंस दोनों में होती है, फिर इंजन का जो मोशन होता है वो ट्रांसमिट होता है। तो full clutch आपने एक, एक चीज़ तो समझ लिया कि स्टार्ट करने से पहले मुझे full clutch लेना चाहिए, full clutch हम यूज़ करते हैं। दूसरी बात क्या है, आपने क्या देखा होगा कि full clutch जब बाइक कभी रोकते हो, ठीक है, जब स्टॉप करते हो अपनी बाइक को, जब रोकते हो उस समय क्या आप half clutch लेते हो, नहीं full clutch लेते हो। Full clutch क्यों लेते हो उस समय, तो full clutch इसीलिए वहां पे लेते हो कि आप कंप्लीटली चाहते हो कि इंजन का जो भी मोशन हो ना, जो भी इंजन का मोशन है, ठीक है, जितने भी गियर पे हो, गियर नंबर 1 2 3 4 जिस पे भी हो, आप डिस्कनेक्ट कर दे रहे हो। क्या कर दे रहे हो, डिस्कनेक्ट कर दे रहे हो कि वो मोशन जो है ना आपकी gearbox तक नहीं पहुंचे, आपकी व्हील जो है ना, आपका जो चक्का है वो रोटेट ना हो, इसके लिए आप full clutch लेते हो। Full clutch का मतलब डिस्कनेक्ट आपने कर दिया, फिर बाइक आपका रुक चुका है आपका, ठीक है, बाइक क्योंकि आप क्लच लेते हो, full clutch लेके फिर ब्रेक मारते हो, बाइक आपको रुक गया, ठीक है। और उसके बाद धीरे से आप क्या करते हो, फिर अपना गियर जो होता है ना वो शिफ्ट कर लेते हो, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये full clutch क्या होता है, ठीक है। स्टार्ट करने से पहले सॉरी ये लेना पड़ता है आपको जब स्टार्टिंग टाइम में, और यहाँ पे स्टॉप करते हो उस समय ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट डिस्कस करने जा रहे हैं half clutch. क्या ये half clutch, ये half clutch क्या होता है, ठीक है। तो half clutch आपने जो होता है ना कि ये कहाँ पे जब ट्रैफिक में फंस जाते हो तो half clutch आप यूज करते हो, या एक ढालूनुमा जगह पे ऊपर चढ़ाना होता है बाइक को तो आप half clutch वहाँ यूज करते हो, या जब नीचे उसको ढालूनुमा प्लेस जब नीचे की तरफ जाते हो तो वहाँ भी half clutch आप यूज करते हो, तो वहाँ पे यूज करना होता है। इसका मेन रीजन क्या है, ठीक है, तो मेन रीजन ये है कि जैसे ही आप क्या होता है ना कि बहुत ही स्लोपिंग वाली जगह है, बाइक को नीचे ले जा रहा है वहाँ। अब क्या होता है कि अगर वहाँ पे full clutch, आप वहाँ पे अगर क्या होता है ना कि अगर full clutch ले रहे हो, इसका मतलब क्या होता है कि इंजन से, इंजन से जो भी आरपीएम जनरेट हो रहा है, मोशन जनरेट हो रहा है, वो आपके व्हील तक, gearbox तक नहीं पहुंच पा रहा है। और बाइक जो रोटेट खुद से हो सकता है वो, ठीक है, उसका सेल्फ एक स्पीड बन जाएगा क्योंकि ढालूनुमा जगह है तो कुछ भी स्पीड हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, बहुत जल्दी से आप नीचे की तरफ भागोगे तो उस एक्सीडेंट होने की चांसेस है। सो क्या कर सकते हो वहाँ पे, क्या करना है आपको, हाफ क्लच लेना है, ठीक है। क्लच लेकर के धीरे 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 छोड़ना होता है। धीरे धीरे क्यों छोड़ना होता है आपको वो क्लच, धीरे धीरे इसीलिए छोड़ना होता है क्योंकि आप गियर शिफ्ट करते हो, गियर नंबर वन या टू पे चले गए हो आप, ठीक है, और वन टू गियर पे जाकर के आप क्या करते हो, स्पीड तो आपकी बाइक की ऑलरेडी कम हो चुकी है, तो आप क्लच के थ्रू उसको कंट्रोल करते हो एक्चुअली, ठीक है। चलिए ये आपको समझ में आ गया हाफ क्लच क्या होता है। नेक्स्ट जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो क्या है, why engine get vibrate while shifting gear, ठीक है, कि ये जब हम गियर चेंज करते हैं ना तो क्यों ये मतलब vibrate करता है, ठीक है। तो आपने गेस किया होगा कि अगर बिना क्लच के, अगर बिना क्लच के अगर आप गियर शिफ्ट करोगे तो अजीब तरह से आवाज़ आती है ना, साउंड आती है। इसके पीछे मेन रीजन क्या है कि वही कुछ देर पहले मैंने एक एग्जांपल बताया था कि आप बहुत ही तेजी रफ, तेज रफ्तार में आप दौड़ रहे हो तो सडनली नहीं रुक सकते, धीरे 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 रुकोगे ना आप, सडनली एक ही प्लेस पे कांस्टेंट पोजीशन पे आप नहीं रुक सकते हो। सेम सेम उसी तरह क्या होता है ना कि इंजन ही है, अब इंजन आपका जो मोशन दे रहा है, ठीक है, और उस मोशन को डायरेक्ट आप क्या करते हो, gearbox तक पहुंचाओगे आप डायरेक्ट, तो फिर क्या होगा, ठीक है, कि उतने ज़्यादा स्पीड में अब अचानक आप गियर नंबर फर्स्ट पे हो, अचानक गियर नंबर चार पे ले जाओगे, स्पीड चेंज कर रहे हो इतना ज़्यादा, एक्सीलेटर ले लिया तो आपका क्या होगा, ठीक है, तो वो vibrate करेगा ही, ठीक है, डिफरेंट तरह के उसे इंजन में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, आपको gearbox में गियर आपका ब्रेक हो चुके हो, हो, हो सकता है, ठीक है, गियर डैमेज हो सकता है आपका, ये सब कुछ होती है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या करना है आपको, क्लच के साथ आप चेंज करते हो, क्या करते हो आप, आप भी यही करते हो कि जब भी आपको गियर शिफ्ट करना होता है, गियर चेंज करना होता है, या बाइक हो या कार हो, सबसे पहले आप गियर सॉरी क्लच आप प्रेस करते हो। क्लच प्रेस करने के बाद फिर क्या करते हो आप, तब जाके गियर चेंज करते हो, क्योंकि जैसे ही आपने प्रेस किया वो तो डिस्कनेक्ट हो चुका है, ठीक है, जैसे ही डिस्कनेक्ट होता है फिर आप गियर आराम से चेंज कर लो, और उसके बाद जैसे उसको छोड़ते हो फिर इंजन का जो मोशन है ना वो जा करके फिर क्या होता है आपको इसमें gearbox में वो जनरेट होता है, उस स्पीड से फिर वो रोटेट होने लगता है, फिर आपकी व्हील रोटेट होती है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि इंजन क्यों vibrate करता है, कभी कभी vibrate का मेन मेन रीजन यही होता है, ठीक है। चलिए अगला चीज देखते हैं clutch plate बर्न, ठीक है। तो ये भी जाना जरूरी है क्योंकि जब मैकेनिक्स के पास जाते हो आप तो वो क्या कहता है कि आपकी clutch plate जो है ना डैमेज हो चुकी है, वो बदलना है। तो उसमें क्या डैमेज होता है, तो clutch plate डैमेज होता है, ठीक है। अब clutch plate क्या है, clutch plate जैसे कि एक डिसअसेंबल करके हमने बताया था, यहाँ पे एक्सप्लोडर व्यू में बताया था। ये क्या है यहाँ पे देख सकते हो, ये प्लेट्स हैं, ये यहाँ पे ये प्लेट्स हैं, ये प्लेट्स है, ठीक है। एक होता है ना तीथ अंदर की तरफ होता है, तीथ बाहर की तरफ है, बट होता क्या है ये सारे प्लेट्स हैं। तो एक्चुअली ये ये प्लेट देखो, ये फ्रिक्शन प्लेट है, यहाँ पे मेंशन भी किया हुआ है ना, फ्रिक्शन प्लेट। फ्रिक्शन प्लेट का मतलब क्या है ना कि यही प्लेट, यही प्लेट जो है ना वो रोटेट होता है, ठीक है। तो जब फ्रिक्शन किसी के साथ होता है तो खींचेगा नहीं, वो खींच जाता है। जैसे कि आप चौक, ठीक है, चौक ले लो और एक वाइट सॉरी ब्लैक बोर्ड पे आप क्या करते हो, उसको जैसे उसको रगड़ते हो उसको, फिर क्या होता है वो खींचता है ना, वो खींचता है मतलब कि चौक आपका खत्म होते चला जाता है, वो खींचता है। सेम उसी तरह, क्योंकि पतला होता है, कोई भी एक मेटल ले लो उसको रगड़ो उसको, ठीक है, उसको रगड़ो उसको किसी भी सॉलिड चीज पे, तो फिर क्या होता है ना वो मतलब खिंच जाता है, वो पतला हो जाता है। सेम उसी तरह जब फ्रिक्शन होता है इसके साथ, जब फ्लाईव्हील के साथ फ्रिक्शन होगा तो फिर क्या होगा, ये भी तो खींचेगा ही ना, तो खींचता है। या ज़्यादा आप यूज करते हो, अगर आप क्लच ज़्यादा यूज कर रहे हो, बार बार यूज कर रहे हो, बार बार यूज कर रहे हो, तो क्या होता है, मतलब इसका यूज ज़्यादा कर रहे हो तो ये बर्न हो जाता है आपका। ये प्लेट जो देख रहे हो ना, यहाँ पे ये प्लेट है येलो कलर का ये, ठीक है, ड्राई फ्रिक्शन प्लेट्स, ये प्लेट आपका बर्न हो जा रहा है, ठीक है। इसके कुछ गैप्स बने हुए होते हैं, वो पूरा खींच के इक्वल बराबर हो जाता है। जैसे इसमें देखो बाइक में यहाँ पे दिखाया गया है, यहाँ पे इसका अंदर देख रहे हो, ये प्लेट जो है ना ये बाहर की तरफ निकला हुआ है, वही प्लेट्स यहाँ पे, यहाँ पे येलो कलर दिख रहा है ना, वही प्लेट्स। तो ये प्लेट्स आपका घिस जाता है, तो इस प्लेट को चेंज करने पड़ते हैं, ठीक है। तो यही प्रॉब्लम इस पर होती है। हाँ, तो आपको शायद ये समझ में आ गया होगा कि ये क्या है। तो ये थी एक्चुअली basic कंसेप्ट, ठीक है। तो आई थिंक इसमें किसी को कोई डाउट्स नहीं होगा, ठीक है। और एक वीडियो, एक वीडियो और बनेगा, ठीक है, एक वीडियो और मैं और बनाऊंगा जिसमें कि सारे इसके टाइप्स मैं मेंशन करूंगा, इसमें क्या-क्या टाइप्स होते हैं, कार में कौन से क्लच यूज करते हैं हम लोग नाउ डेज मोस्टली, बाइक में कौन से क्लच, स्कूटी में कौन सा क्लच, कितने तरह के क्लचेज होते हैं, ये सारा कुछ हम लोग देखेंगे यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे इमेज हम लोग इजी तरह से देखेंगे यहाँ पे सब कुछ, ठीक है गाइस। तो आज के लिए थैंक यू सो मच। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, ठीक है। तो मेरा गाइस मेरा मोटिव यही है कि मैं ये सारे कंसेप्ट इजी वे में आप तक पहुंचाऊं। आपको अगर कहीं भी लग रही है कि ये इन्फॉर्मेशन इनफ नहीं है, इसमें और इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए या कुछ भी ऐसा है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, ठीक है। या आप किसी भी टॉपिक पे चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊं, ठीक है, कोई भी इससे रिलेटेड कोई भी टॉपिक हो, mechanical रिलेटेड, ठीक है, बाइक हो गया, कार हो गया, इससे रिलेटेड किसी भी टॉपिक पे वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा मैं, ठीक है। और मेरे प्लेलिस्ट में जा कर के जो कि कैड इंजीनियर हो, डिजाइन इंजीनियर, आईटीआई वाले हैं, वहाँ पे डिजाइनिंग फील्ड का जो है ना बहुत सारे वीडियोस मैं वहाँ पे डाल, डाल रहा हूँ। क्योंकि क्या है ना कि मोस्टली इंस्टीट्यूट में जब जाते हो तो सिर्फ वो सॉफ्टवेयर पढ़ाते हैं वो, ठीक है, तो सॉफ्टवेयर पढ़ाते हैं और क्या करते हैं ना कि मैं भी पहले यही करता था, ठीक है, मोस्टली कि लोग सॉफ्टवेयर ही पढ़ाते हैं, मैं क्या सॉफ्टवेयर के साथ साथ थ्योरी नॉलेज भी देता हूँ मैं। Okay guys, so thank you so much.